नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे उस समस्या के बारे में, जिसके बारे में आम तोर पर लोग कम बात करते हैं, यानि कि वजन बढ़ाने के बारे में, वजन घटाने से संबंदित तो बहुत सारे वीडियोज आपने देखे होंगे, बहुत सारे दवाओं के बारे में आपने सुना होगा, बहुत सारे नुस्खों के बारे में आपने सुना होगा कि पेट की चर्वी को कम कैसे किया जाए, वजन को कैसे रात और रात घटा दिया जाए, चर्वी को कैसे पिगलाया जाए, आपने इसके बहुत सारे वीडियो देखे होंगे, बहुत सारे दवाओं और बहुत सारे नुस्खों के बारे में आपने सुना होगा आज हम बात करेंगे कि हम वजन को कैसे बढ़ा सकते हैं तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दो ऐसी चीज़ों के बारे में जो ना केवल आपके वजन को बढ़ाएंगी वजन बढ़ाने में आपकी help करेंगी बलकि उसको maintain भी करेंगी तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों उन दोनों चीजों के बारे में बताने के पहले मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा कि अगर आपका शरीर दुबला पतला है लेकिन आपके शरीर में चुस्तिस फूर्ती बनी हुई है आपको अपने रोज मर्रा के काम करने में किसी भी प्रकार की कमजोरी महसूस नहीं होती है और आप अपने हर काम को बड़ी एक्टिवनेस के साथ पूरा कर लेते हैं तो मैं आपको ये सलाह दूँगा कि आपको अपना बजन बढ़ाने की कोई भी जरूरत नहीं है क्योंकि आपने देखा होगा कि आजकल तो लोग मोटापे को कम करके और दुबले पतले बने रहना पसंद करते हैं क्योंकि जब हमारा शरीर दुबला पतला रहता है तो वो लगता दुबला पतला है लेकिन हमारे शरीर की एक्टिविटी मोटापे की तुलना में ज़्यादा रहती है इसलिए अगर आपका शरीर दुबला पतला भी है और आपको हर दिन के काम करने में कोई परिशानी नहीं होती है, एक्टिव आप भरपूर रहते हैं, खूब आपके अंदर चुस्तिस फूर्ती रहती है, तो मेरे हिसाब से आपको वजन बढ़ानी की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है, कि एक जमाने में आपका जो वजन था वो फिर भी हैल्दी था, लेकिन अब पिछले कुछ दिनों से ऐसा हो रहा है, कि आपका वजन जो है वो दिन पर दिन घटा जा रहा है, तब उस कंडिशन में आप मैं जो इन चीज़ों के बारे में आपको बताने वाला हूं, उनका उप होती हैं, और कई सारे लोग ऐसे होते हैं, जो दिन भर में अच्छी डाइट लेने के बाद भी, यानि कि 6-7 रोटी खा लेते हैं, उसके बाद भी दुबले पतले बने रहते हैं, तो इसका सबसे बड़ा कारण है, कि हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, वो बहुत वी है, हम जो खाना खा रहे होते हैं, वो खाना सही तरीके से पच नहीं रहा है, और जब खाना सही तरीके से पच नहीं रहा है, तो उसके अंदर जो न्यूट्रियाइंट्स होते हैं, जो हमारे शरीर को मौटापा देते हैं, जो हमारे शरीर को फिटनेस देते हैं, जो हमारे चेहरे पर एक लालीमा लेकर आते हैं वो न्यूट्रियंट्स हमारे शरीर को नहीं मिल रहे होते हैं तो वजन बढ़ाने के लिए ये जरूरी होगा कि सबसे पहले हम अपने digestive system को पूरी तरह से ठीक करें और digestive system को ठीक करने का सबसे अच्छा घरेलू उपाय है त्रिफला त्रिफला के बारे में आपने हज्जारों बार सुना होगा बहुत सारे लोगों के मुझे सुना होगा क्योंकि त्रिफला है ही एक ऐसी चीज त्रिफला ना केबल आपके digestive system को पूरी तरह से ठीक करता है बलकि ये आतों में होने वाली nutrients के absorption को भी बढ़ा देता है यानि कि जो पोशक तत्व हमारे खाने के माध्यम से हमारे शरीर में पहुँचते हैं उनके absorption को भी त्रिफला बढ़ा देता है अब त्रिफला खाने का जो सबसे अच्छा तरीका है दोस्तों वो ये है कि आपको एक चमच त्रिफला पाउडर लेना है एक बड़ी चमच त पानी और मिलाना है और उसको अच्छे से स्टिर कर लेना है अच्छे से घोल लेना है मिला लेना है और उसके बाद उसे आपको सोटे समय पी लेना है इसका फाइदा ये होगा कि ना के बल सुबह से आपका पेट साफ होने लगेगा बलकि आपकी आतों में जो गती है वो भ अब आपको जीरे के बारे में जानकर ये बड़ी हैरानी होगी कि जीरा हमारे शरीर में मौझूद जो digestive juices होते हैं उसके secretion को बढ़ा देता है यानि कि खाना पचाने वाले जो रस होते हैं उनके secretion को बढ़ा देता है जिसके कारण automatically हमारा digestive system बहुत अच्छे से काम करने लगत अब जीरे को खाने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है दोस्तों कि आपको एक चम्मच जीरा लेना है और उसे एक गिलास पानी में डाल कर अच्छे से घोल कर गैस पे गर्म होने के लिए रख देना है लगभग 10-12 मिनिट आपको ये पानी उबलने देना है जब ये आदा गुसिटम के जो ऊते हैं जो कि हमारे खाने के पाचन में हमारी सहर्ण वाले है वो पूरी तरह से सीक्रीट होने लगते हैं और हमारा डाइजेशन सुधरने लगता है ऐसा आपको दोनों टाइम करना है दोस्तों जब भी आप खाना खाने बैठ है आपको आधे घंडे पहल यानि कि आप जो खाना खाएंगे उससे ये पॉश्टिक चीज़ों को आपके शरीर में पहुँचाएगी और जो लोग कहते हैं कि हमें खाया पिया नहीं लगता उनको जो भी वो खाएंगे उससे उन्हें पूरी तरह न्यूट्रियंट्स मिलने लगेंगे अब मैं बात करता हूँ उन चीज़ों के बारे में जो डारेक्टली आपका वजन मढ़ाने वाली हैं इसमें आप बहुत सारी दवाएं आती हैं लेकिन मैं जिन चीज़ों के बारे में आपको बताने वाला हूँ वो पूरी तरह से नैचुरल हैं उनमें किसी भी प्रकार के के वीडियोज में बताया है कि अश्वगंदा हमारे शरीर के लिए एक बहुत ही पॉश्टिक पदार्थ है यदि एक निश्चित मात्रा में प्रती दिन इसका सेवन किया जाता है तो ये नाकेबल हमारे शरीर में मसल मास बिल्ड करता है यानि कि हमारे मसल्स को हमारी मास पेशि इसी लिए आयोरवेद में किया जाता रहा है ठीक इसी प्रकार शतावरी का जो पाउडर होता है वो भी हमारे मसल मास को बढ़ाने में हमारी बहुत जादा है यानि कि हमारी मास पेशियों को बढ़ाता है अब हमें अश्वगंदा और शतावरी के पाउडर को साथ में इस् अश्वगंधा और शतावरी का उपयोग कैसे करना है इसके लिए आपको एक गिलास गर्म दूद लेना है और उसमें एक चम्मच पाउडर आपको डालना है अश्वगंधा का और एक चम्मच पाउडर डालना है आपको शतावरी का दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना ह और उस दूद को रात में सोते समय आपको पी लेना है ये जो नुस्खा है दोस्तों ये ना केवल आपके वजन को बढ़ाने में आपकी हल्प करेगा बलकि शारीरिक और मानसिक संतुष्टी भी आपको देता है बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दिन भर की भाग दोड के बाद अपने घर आते हैं और उनमें किसी भी काम को करने की कोई शम्दा नहीं रहती है सामाने तोर पर भी वो अपने आपको बहुत कमजोर महसूस करते हैं उन लोगों के लिए भी कमजोरी दूर करने वाले नुस्खे के रूप में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं यानि कि जिन लोगों को अपना वजन नहीं बढ़ाना है वो अंदर से फिट हैं अपने आपको अच्छा वजन में महसूस करते हैं लेकिन उनके अंदर कमजोरी बहुत है किसी भी काम को करने का उनका मन नहीं करता है तब उस कंडिशन में भी ये नुस्खा आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा अब अगर मैं बात करता हूँ होमियोपैथिक दबाओं की तो मैंने पहले भी कई बार अपने लाइव सेशन और वीडियोज में बताया है कि आप अलफा माल्ट जो एक होमियोपैथि का प्रोड़क्ट है आप उसका उपयोग कर सकते हैं अश्वगंदा मदर टिंचर होमियोपैथि में भी आता है आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं और जनरल इनरजी के लिए आप फाइफ फॉस टैबलेट का भी उपयोग कर सकते हैं अलफा माल्ट की एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को आप खाना खाने के बाद पानी से खा सकते हैं और यदि आपने खाना नहीं खाया है, तो फिर उसे दूद से पीना है, एक गिलास दूद से आप एक चम्मच अल्फा माल्ट खा सकते हैं, इसके साथ हमें अश्वगंदा का जो मदर टिंचर है, वो दस दस बून, सुबे, शाम, आदे कप या एक कप, गर्म गुनगने पानी में मिला कर आपको पीना चाहिए, ये भी दोनों चीज़े आपके वजन को बढ़ाने में और आपके शरीर को चुस्ती स्पूर्ती देने में मदद करती हैं,